किसान भाइयों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे अफीम की फसल में सिजेंटा कंपनी के कल्टार के उपयोग के बारे में। जैसा कि दोस्तों अनेक प्रकार के किसान भाई लोग अफीम को छोटी रखने के लिए सिजेंटा कंपनी की कल्टार का उपयोग करते हैं, तो आपको भी यह सिजेंटा कंपनी के कल्टार का स्प्रे करना चाहिए या नहीं। अगर आप सिजेंटा कंपनी के कल्टार का प्रयोग कर रहे हैं तो यह आपके अफीम की फसल में क्या-क्या काम करती है, क्या-क्या सावधानी रखनी चाहिए, और सीपीएस पद्धति में अगर आपका पट्टा है तो यह दवाई आपके सीपीएस वाली पद्धति के अफीम वाले लाइसेंस में बहुत ही अच्छा काम करेगी। तो सिजेंटा कंपनी की पीजीआर के बारे में हम इस वीडियो में बात करते हैं। और दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, पास वाले घंटे के निशान पर भी अवश्य बटन दबा दीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियो के नए नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिले। जैसा कि दोस्तों बात करते हैं सिजेंटा कंपनी की कल्टार के बारे में। कल्टार एक पीजीआर टॉनिक है। इसके अंदर टेक्निकल पेक्लोब्यूट्राजोल तेईस परसेंट एस सी वाला टेक्निकल पाया जाता है। दोस्तों अगर सिजेंटा कंपनी के कल्टार की बात करें तो सिजेंटा कंपनी का कल्टार जिब्रेलिक के संश्लेषण को बाधित करता है, जिसके कारण पौधे के वनस्पतिक विकास में बाधा आ जाती है। अफीम में स्प्रे करने के बाद पौधे की लंबाई पाँच से सात दिनों तक वहीं पर रुक जाती है। इस प्रकार से यह दवाई अफीम को लंबाई बढ़ाने से रोक देती है और उनके तने से ज़्यादा फुटान निकालने में यह अफीम सबसे अच्छी भूमिका निभाती है। ऊपर से पाँच से सात दिन की हाइट रुकी रहेगी तो तने से अफीम की फसल में बहुत ही ज़्यादा फुटान देखने को मिलेगी। इसके प्रयोग से पौधे में फुटान भी बहुत ही ज़्यादा अधिक होगी। इस दवाई का प्रयोग आपको अफीम की फसल में जब गोड़लियाँ पोटे में होती हैं उस समय पर आपको अफीम की फसल में सिजेंटा कंपनी के कल्टार का प्रयोग करना चाहिए, या जब आपके अफीम की फसल पिचहत्तर से अस्सी दिन की अवस्था में हो जाती है उस समय पर आप सिजेंटा कंपनी की कल्टार का उपयोग कर सकते हैं। दोस्तों अगर बात करते हैं सिजेंटा कंपनी का कल्टार, तो सिजेंटा कंपनी का कल्टार आपको अफीम की फसल में डोज के रूप में चार से छः एम एल आपको पंद्रह लीटर पानी में मिलाकर स्प्रे कर देना चाहिए। दोस्तों इस सिजेंटा कंपनी के कल्टार के प्रयोग से अफीम की फसल छोटी रहेगी। अफीम की फसल में आपको एक समान स्प्रे करना है तो आपके गोड़लियों भी एकदम निकलेगी।
स्वाभाविक बात है कि अगर घोड़लियाँ ज़्यादा निकल रही हैं तो डोडा ज़्यादा निकलेगा, डोडा ज़्यादा निकलेगा तो पोस्ता भी ज़्यादा निकलेगा, अफीम भी ज़्यादा आएगी। तो ये सिजेंटा कंपनी के कल्टार के कुछ काम हैं। अगर बात करते हैं सिजेंटा कंपनी की कल्टार का प्रयोग करते समय कुछ सावधानियों के बारे में, तो आप जब Synzenta Cultar का स्प्रे कर रहे हैं तो आपको एक समान रूप से पूरी फसल में छिड़क देना चाहिए। अगर आपकी पास सिजेंटा कंपनी के कल्टार का घोल या स्प्रे पंप में पानी बच जाता है तो आप कभी भी अफीम की फसल में दोबारा स्प्रे ना करें। सिजेंटा कंपनी के कल्टार को किसी भी अन्य कीटनाशक, फफूंदीनाशक या अन्य दवाई के साथ कभी मिक्स करके स्प्रे ना करें। जब आप सिजेंटा कंपनी के कल्टार का उपयोग कर रहे हैं उस समय पर नमी होना बहुत ही आवश्यक बात होती है। इसके अलावा आप जब भी स्प्रे कर रहे हैं उस समय पर स्प्रे पंप की नली, इसके अलावा स्प्रे पंप को बिल्कुल सोडे से धोकर उसको व्यवस्थित करके किसी अन्य दवाइयों के साथ मिक्स ना करें। कुछ ऐसी बातें हैं जो कि आपको ध्यान रखनी चाहिए और आप सिजेंटा कंपनी के पीजीआर का प्रयोग कर सकते हैं। एक बात का विशेष ध्यान रखें, आप सिजेंटा कंपनी के कल्टार का प्रयोग कर रहे हैं तो आपके अफीम की फसल पाँच से दस दिनों के लिए लेट होगी। अगर आप लेट अफीम की बुआई, लेट अफीम की लुआई करना चाहते हैं तो ही आप इस दवाई का प्रयोग करें। ये सोच समझ कर ही आप स्प्रे करें। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। धन्यवाद। जय जवान जय किसान।